Term insurance का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Term insurance का मतलब होता है सावधि बीमा, यानी कि ये एक इस तरीके का बीमा होता है जिसमें अगर बीमा धारक की मृत्यु हो जाती है तो उसके परिजनों को एक सम इंश्योर्ड या अमाउंट जो है वो मिलता है। यानी कि जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति ने एक करोड़ का बीमा कराया और उस बीमा अवधि के दौरान उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उसके परिजनों को वो एक करोड़ रुपया जो है मिल जाता है, यानी कि उनकी एक तरीके से सहायता हो जाती है और बीमे का एक करोड़ रुपया उनको मिल जाता है। लेकिन इस पॉलिसी में व्यक्ति की या बीमा धारक की मृत्यु होने पर ही कोई लाभ प्राप्त होता है, वैसे कोई लाभ प्राप्त नहीं होता है। लेकिन कई बार आजकल जो है एड ऑन्स कुछ ऐसे होते हैं जिससे कि आप अलग से Term insurance के साथ साथ कुछ और लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं। यानी कि जैसे बीमा अवधि के दौरान अगर व्यक्ति की मृत्यु नहीं होती तो कुछ ऐसे एड ऑन्स भी होते हैं कि आप उस अवधि के बाद या एक स्पेसिफिक टाइम के बाद अपना जो पे किया गया पैसा है वो वापस आपको मिल जाता है। लेकिन वो आपको आमतौर पर उस तरीके का इंश्योरेंस जो होता है वो महंगा पड़ता है, यानी कि आपसे ही पैसे एक्स्ट्रा लेकर अगर आपको पैसे वापस दे भी दिए जाएं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो Term insurance को आपको एक सिंपल Term insurance की तरह ही लेना चाहिए, यानी कि किसी भी व्यक्ति को Term insurance का एक ही लाभ देखकर लेना चाहिए कि अगर उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उसके परिजनों को वो पैसा मिल जाएगा। तो इसी को Term insurance कहते हैं। इसके बारे में और अधिक डिटेल से पढ़ना चाहते हैं तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। कोई भी बीमा पॉलिसी लेने से पहले जो उसका प्रपोजल लेटर होता है उसको ध्यान से पढ़ें और ध्यान से पढ़ने के बाद ही कोई बीमा पॉलिसी लें। और ध्यान रखें कि बीमा पॉलिसी लेने के भी आप कुछ दिन बाद तक उसको अच्छे से पढ़ सकते हैं और कुछ समय होता है उसके दौरान आप उसको सरेंडर करके अपना पैसा वापस भी ले सकते हैं अगर आपके साथ कोई गलत कमिटमेंट किया गया है तो।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।